हेलो दोस्तों, हमारे चैनल स्टडी रूप में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बहुकोशिकीय जीवों की संरचना, उसकी क्रियाविधि, साथ ही मनुष्य के पाचन तंत्र की संरचना और उसकी क्रियाविधि के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बहुकोशिकीय जीवों में पाचन की प्रक्रिया को देखते हैं। बहुकोशिकीय जीव जिसमें कोशिका की संख्या एक से अधिक होती है उसे बहुकोशिकीय जीव कहा जाता है। तो बहुकोशिकीय जीव में जो पाचन की प्रक्रिया होती है, जिस प्रकार का पाचन पाया जाता है वह बाह्य कोशिकीय पाचन होता है, अर्थात उसमें पाचन की प्रक्रिया कोशिका के बाहर होती है। मनुष्यों में भी बाह्य कोशिकीय पाचन पाया जाता है, अर्थात मनुष्यों में भी पाचन की प्रक्रिया कोशिका के बाहर होती है। बहुकोशिकीय जीवों का जो पाचन तंत्र होता है वह तीन भागों में होता है। इसे कहा जाता है अग्रभाग, इसे कहा जाता है मध्य भाग और इसे कहा जाता है पश्च भाग। अग्रभाग मुख से प्रारंभ होता है और यह गिजार्ड तक रहता है। यहाँ पर इसका मुख होता है, वहाँ से प्रारंभ होकर गिजार्ड तक के भाग को अग्रभाग कहा जाता है। इसके अंतर्गत आते हैं मुख, ग्रास नली, ग्रसिका क्रॉप और गिजार्ड। अब यह होती है लार ग्रंथि, एक जोड़ी लार ग्रंथि होती है। उसके पश्चात ग्रास नली होती है, उसके पश्चात क्रॉप होता है जहाँ पर भोजन अस्थायी रूप से एकत्रित होता है। उसके पश्चात होता है गिजार्ड। इसके बारे में हम क्रियाविधि को आगे विस्तार से देखेंगे। मध्य भाग में कौन कौन से भाग शामिल होते हैं, तो मध्य भाग जो है गिजार्ड से लेकर छोटी आंत तक होता है। यहाँ पर होता है गिजार्ड, जो पूरा भाग है वह है छोटी आंत। यहाँ तक इस भाग को कहा जाता है मध्य भाग और उसके पश्चात अंत में होता है पश्च भाग। छोटी आंत से लेकर मलाशय तक के भाग को पश्च भाग कहा जाता है। इसके अंतर्गत छोटी आंत, बड़ी आंत और मलाशय आते हैं। ये है बड़ी आंत और इसे कहा जाता है मलाशय, जिसके माध्यम से अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर किया जाता है। अब हम इसकी क्रियाविधि को देख लेते हैं। तो बहुकोशिकीय जीवों के द्वारा जो भोजन ग्रहण किया जाता है वह कुतर कर या निगल कर ग्रहण किया जाता है। मुख के माध्यम से भोजन को ग्रहण किया जाता है और उसमें एक जोड़ी लार ग्रंथि होती है। आप देख सकते हैं ये ग्रीन कलर का दो एक जोड़ी लार ग्रंथि होती है और गिजार्ड होता है जिसकी दीवारें मोटी होती है। यहाँ पर स्थित होता है गिजार्ड। जब भोजन यहाँ पहुँचता है तो भोजन को पीसने का कार्य इसी गिजार्ड के माध्यम से होता है। अग्रभाग में छह जोड़ी ग्रंथि होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छह जोड़ी ग्रंथि स्थित है जिसे हेपेटिक सीका कहा जाता है। अब हम इसकी क्रियाविधि को देख लेते हैं। सबसे पहले भोजन को कुतर कर या निकल कर ग्रहण किया जाता है। उसके पश्चात मुख में लार युक्त भोजन जो है ग्रसनी के माध्यम से होता हुआ क्रॉप में एकत्रित होता है। क्रॉप में भोजन जो है अस्थायी रूप से एकत्रित होता है। सबसे पहले जीवों के द्वारा भोजन को ग्रहण किया जाता है। लार ग्रंथि से लार स्रावित होती है। उसके मिश्रण के पश्चात वह ग्रसिका और ग्रासनी से होते हुए क्रॉप में अस्थायी रूप से एकत्रित होती है। क्रॉप में अस्थायी रूप से एकत्रित होने के पश्चात वह आगे बढ़ती है, जहाँ वह गिजार्ड में पहुँच जाती है। गिजार्ड की दीवारें मोटी होती है, जहाँ पर इस भोजन को बारीक पीस दिया जाता है और उसके पश्चात यह हेपेटिक सीका से होते हुए अमाशय में पहुँच जाती है। पाचन की प्रक्रिया के दौरान पाचक रस स्रावित होते हैं। उसके पश्चात भोजन के जो पाचन की प्रक्रिया होती है वह पूर्ण हो जाती है और छोटी आंत के माध्यम से भोजन में जो पोषक पदार्थ होते हैं उसे अवशोषित कर लिया जाता है। अवशोषण के पश्चात जो अपशिष्ट पदार्थ बचते हैं वह छोटी आंत के पश्चात बड़ी आंत में पहुंच जाता है और जिसे मलाशय के माध्यम से शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। यह हुआ बहुकोशिकीय जीवों में पाचन की प्रक्रिया। पाचन तंत्र की क्रिया मुख से प्रारंभ होती है। लार ग्रंथि के माध्यम से लार स्रावित होती है। लार मिलने के पश्चात वह क्रॉप में स्थायी रूप से एकत्रित होती है। उसके पश्चात यह गिजार्ड में पहुंचती है। गिजार्ड में उसे बारीक पीस दिया जाता है। उसके पश्चात यह छोटी आंत में पहुंचती है। छोटी आंत में अनेक प्रकार के पाचक रस स्रावित होते हैं। पाचक रस से क्रिया करने के पश्चात भोजन का पाचन होता है और उसके पश्चात छोटी आंत में ही उन पोषक पदार्थों का अवशोषण हो जाता है। उसके पश्चात जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं वह बड़ी आंत में पहुंच जाती है और उसे मलाशय के माध्यम से शरीर से बाहर कर दिया जाता है। तो अब हम मानव पाचन तंत्र की संरचना देख लेते हैं। मानव पाचन तंत्र की संरचना में सबसे पहले होता है आहार नाल। मुख और गुहा को मिलाकर आहार नाल कहा जाता है और मुख के अंतर्गत आता है तालु, जीभ और दांत। उसके बाद होता है ग्रसनी। यहाँ आप देख सकते हैं मुख का जो पश्च भाग होता है वहाँ उसे ग्रसनी कहा जाता है। उसके पश्चात होता है ग्रास नली। उसके बाद आता है अमाशय। आप देख सकते हैं ये जो भाग है वह है अमाशय। यह सबसे चौड़ा और थैलीनुमा संरचना होती है। इसकी दीवारों में जठर ग्रंथि पाई जाती है। इसे हमें याद रखना है कि अमाशय की दीवारों पर जठर ग्रंथि पाई जाती है। अगला होता है छोटी आंत। ये जो आप देख रहे हैं वह है छोटी आंत। छोटी आंत संकरी नली होती है जो कि दो भागों में बढ़ जाती है। इसके पहले भाग को कहा जाता है ग्रहणी और दूसरे भाग को कहा जाता है इलियम। अमाशय का जो आखिरी भाग होता है और जो छोटी आंत का अग्रभाग होता है वहाँ पर ग्रहणी का निर्माण होता है। ये जो आप क्षेत्र देख रहे हैं यह है ग्रहणी। यहाँ पर जो है पित्तवाहिनी और अग्नाशयी नलिका आपस में खुलती है। इसे कहा जाता है पित्ताशय और इससे जो नलिका जुड़ी होती है उसे कहा जाता है पित्तवाहिनी। तो पित्तवाहिनी और यहाँ पर स्थित होता है अग्नाशय। अग्नाशय की जो वाहिनी होती है और पित्त की जो वाहिनी होती है वह आपस में ग्रहणी में मिलती है। यह यू आकार का आप देख रहे हैं वह है ग्रहणी। छोटी आंत का अगला भाग होता है इलियम, जिसे सूक्ष्मांकुर कहा जाता है। यहीं पर भोजन का अवशोषण होता है। यहाँ पर उंगलीनुमा संरचना होती है और उंगलीनुमा संरचना जब अवशोषण की क्रिया प्रारंभ होती है तो इसका क्षेत्रफल बढ़ जाता है और इसके माध्यम से यह भोजन का अवशोषण करता है।
हमें यह याद रखना है कि छोटी आंत के माध्यम से भोजन का अवशोषण होता है और यह भोजन के अवशोषण की क्रिया सूक्ष्मांकुर के माध्यम से की जाती है। छोटी आंत के पश्चात होता है बड़ी आंत। ये आप देख रहे हैं वह है बड़ी आंत। इसके तीन भाग होते हैं। पहले भाग को सीकम कहा जाता है, दूसरे भाग को कोलन कहा जाता है और तीसरे भाग को रेक्टम कहा जाता है। रेक्टम को मलाशय कहा जाता है, जिसके माध्यम से अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर किया जाता है। पाचन तंत्र की संरचना के बाद हम पाचन तंत्र के अंतर्गत आने वाले विभिन्न भागों को देख लेते हैं और उसके अंतर्गत पाए जाने वाली ग्रंथि और कौन से एंजाइम स्रावित होते हैं उसे देखते हैं। हमने अभी देखा कि जो पित्ताशय नलिका होती है और अग्नाशयी नलिका जिस यू आकार के क्षेत्र में मिलती है उसे कहा जाता है ग्रहणी। इसके पश्चात हम अग्नाशय के बारे में पढ़ते हैं। अग्नाशय एक प्रकार की अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि होती है। यह एक प्रकार की मिश्रित ग्रंथि होती है जिसके माध्यम से अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों की तरह कार्य करता है। बाह्यस्रावी भाग से क्षारीय अग्नाशयी रस स्रावित होते हैं जिसे एंजाइम कहा जाता है। एंजाइम एक प्रकार का जैव उत्प्रेरक होता है जो कि हमारे शरीर के पाचन की क्रिया को संपादित करता है। अंतःस्रावी भाग से इंसुलिन और ग्लूकेगोन नामक हार्मोन्स का स्राव होता है। इंसुलिन हमारे शरीर में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है। मनुष्यों में जो शुगर होता है वह इंसुलिन की कमी से होता है। जब अग्नाशयी रस अच्छी तरह से क्रिया नहीं करते हैं, इंसुलिन का स्राव नहीं करते हैं, तो शर्करा का पाचन अच्छे से नहीं हो पाता, जिससे व्यक्ति को शुगर हो जाता है। अग्नाशयी रस से ट्रिप्सिन नामक एंजाइम का स्राव होता है। ट्रिप्सिन जो है प्रोटीन के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसे हमें याद रखना है कि अग्नाशय के माध्यम से ट्रिप्सिन एंजाइम का स्राव होता है और जो कि प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है। हम जो वसा भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं उसे लाइपेज नामक एंजाइम के माध्यम से पाचन किया जाता है। इसे भी हमें याद रखना है कि अग्नाशय में एक और एंजाइम भी स्रावित होता है जिसे लाइपेज कहते हैं, जो कि वसा के पाचन में सहायक होता है। जबकि एमाइलेज के माध्यम से कार्बोहाइड्रेट होता है जिसे स्टार्च कहते हैं। स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने का कार्य एमाइलेज के माध्यम से होता है। ये तीनों का स्राव अग्नाशय में होता है। ट्रिप्सिन का स्राव होता है जो कि प्रोटीन का पाचन करता है, लाइपेज का स्राव होता है जो कि वसा का पाचन करता है, एमाइलेज का स्राव होता है जो कि कार्बोहाइड्रेट स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करता है और यही माल्टोज आगे बढ़कर ग्लूकोज में बदल जाता है। उसके पश्चात हम छोटी आंत के बारे में पढ़ते हैं। छोटी आंत को क्षुद्रांत कहा जाता है और छोटी आंत में कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन आदि का पूर्ण पाचन होता है। छोटी आंत हमारे शरीर के पाचन तंत्र के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन का पूर्ण पाचन होता है और अवशोषण की सर्वाधिक प्रक्रिया यहीं पर होती है। क्षुद्रांत की जो दीवार होती है, भित्ति, वहाँ पर ग्रंथि पाई जाती है और वहाँ से आंत्र रस स्रावित होता है।
इस ग्रंथि को आंत्र ग्रंथि भी कहा जाता है। जो छोटी आंत होती है उसका जो आंतरिक स्तर अनेक उंगलीनुमा संरचना होती है और इसी उंगलीनुमा संरचना के माध्यम से पोषक पदार्थों का अवशोषण होता है। इसे दीर्घरोम भी कहते हैं। इसे हमें याद रखना है कि छोटी आंत में पाया जाने वाला दीर्घरोम जिसके माध्यम से भोजन में उपस्थित पोषक पदार्थों का अवशोषण होता है। जो जटिल कार्बोहाइड्रेट होते हैं जिसे हम भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं उसे ग्लूकोज में परिवर्तित किया जाता है, जबकि जो प्रोटीन होता है वह अमीनो एसिड में परिवर्तित होता है। यह संपूर्ण पाचन तंत्र के अंतर्गत भोजन के परिवर्तन की प्रक्रिया होती है कि जो जटिल कार्बोहाइड्रेट हम भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं वह ग्लूकोज में परिवर्तित होता है, जबकि जो प्रोटीन होता है वह अमीनो एसिड में परिवर्तित होता है और वसा जो है वह फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में परिवर्तित होता है। इस परिवर्तन के पश्चात जो ऊर्जा प्राप्त होती है उसे अवशोषण के माध्यम से रुधिर और लसिका के द्वारा शरीर के विभिन्न भागों के ऊतकों तक पहुंचाती है और जहां पर कोशिकाएं इसे अवशोषित करके उसे अपने लिए उपयोगी पदार्थ में परिवर्तित करती है और उस उपयोगी पदार्थ को विभिन्न प्रकार के कार्यात्मक कार्यों में लगाती है। हमारा जो भोजन होता है वह सबसे पहले मुख में लार से मिलता है, उसके पश्चात वह आमाशय में आता है। आमाशय में वह अम्लीय हो जाता है तो उसे छोटी आंत के माध्यम से क्षारीय किया जाता है। इसमें विभिन्न प्रकार के एंजाइमों को मिलाकर उसे क्षारीय बनाया जाता है। अब हम इसकी क्रियाविधि देख लेते हैं कि मनुष्य के पाचन तंत्र की क्रियाविधि मुख से प्रारंभ होकर गुदा द्वार तक कैसे संचालित होती है। तो हम जो भोजन करते हैं वह अत्यंत जटिल होती है और अघुलनशील पदार्थों से बनी होती है। इसे सरल पदार्थों में परिवर्तित किया जाता है। का परिवर्तन कैसे प्रारंभ होता है? सबसे पहले हम भोजन ग्रहण करते हैं मुख के माध्यम से, तो उसे दांतों के द्वारा बारीक पीस लिया जाता है। दांतों के द्वारा बारीक पीसने के पश्चात लार ग्रंथि से लार स्रावित होता है, जो कि भोजन में मिलकर उसे लसदार चिपचिपा बना देता है। लार में एक प्रकार का एंजाइम पाया जाता है जिसे टाइलिन कहते हैं और इस टाइलिन के माध्यम से भोजन में जो उपस्थित होता है मंड उसे माल्टोज में बदल दिया जाता है। इसे हमें याद रखना है कि लार में टाइलिन नामक एंजाइम पाया जाता है जो कि मंड को माल्टोज में परिवर्तित कर देता है। भोजन की जो लुगदी होती है वह ग्रसनी और ग्रास नलिका के माध्यम से आमाशय तक पहुंचती है। यहाँ पर हमारा मुख होता है, यहाँ पर ग्रसनी होता है, यहाँ ग्रास नली, यहाँ से होते हुए वह जो है आमाशय में पहुँचता है। उसके पश्चात भोजन आमाशय में विभिन्न प्रकार के एंजाइमों से मिश्रित होता है। उसके पश्चात वह अगला छोटी आंत में पहुंच जाता है। छोटी आंत का जो अग्रभाग होता है जिसे ग्रहणी कहते हैं, यहाँ पर स्थित होता है ग्रहणी, और जो यकृत में निर्मित पित्ताशय होता है और अग्नाशयी रस यहीं पर आकर मिलते हैं। जो पित्त रस की पित्त वाहिनी होती है और अग्नाशय की अग्नाशयी वाहिनी होती है वह ग्रहणी में आकर मिलती है और विभिन्न प्रकार के एंजाइम यहाँ पर स्रावित होते हैं और वह भोजन में मिल जाते हैं। भोजन में उपस्थित जो कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन होता है जो जटिल होता है उसे सरल और घुलनशील पदार्थों में परिवर्तित कर उसे उपयोग किया जाता है। छोटी आंत में अवशोषण की क्रिया होती है जो कि मैंने अभी बताया कि उंगलीनुमा संरचना होती है जिसके माध्यम से भोजन का अवशोषण होता है।
और भोजन के अवशोषण के पश्चात उसे रुधिर और लसिका के माध्यम से अवशोषित कर शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचा दिया जाता है। इस उंगलीनुमा संरचना को वलाई कहा जाता है। इसे हमें याद रखना है कि छोटी आंत में उंगलीनुमा संरचना होती है जो कि अवशोषण का कार्य करती है और इसे वलाई कहा जाता है। इसके पश्चात हम विभिन्न ग्रंथियों में स्रावित होने वाले विभिन्न प्रकार के एंजाइमों के बारे में पढ़ते हैं और कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं जो विगत वर्षों में पूछे जा चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लार में लार एमाइलेज होता है जिसे टाइलिन भी कहा जाता है और दूसरा एंजाइम होता है उसे लाइसोजाइम कहा जाता है। लार में दो प्रकार के एंजाइम होते हैं, लार एमाइलेज जिसे टाइलिन कहा जाता है और अगला होता है लाइसोजाइम। कार्बोहाइड्रेट जो कि जल के माध्यम से अपघटित होता है और जो स्टार्च का निर्माण होता है उसे माल्टोज में अपघटित किया जाता है। अमाशय की दीवारों में जठर ग्रंथि स्थित होती है जो कि म्यूकोसा में स्थित होती है। हमने बताया था कि हमारी जो पाचन तंत्र होती है वह बहुत सारे लेयर से बनी होती है, तो उसमें जो एक लेयर होता है म्यूकोसा होता है और वहाँ पर स्थित होती है जठर ग्रंथि। अमाशय में पेप्सिन नामक हार्मोन स्रावित होता है जो कि प्रोटीन का अपघटन करता है। यह परीक्षा में पूछा जाता है कि प्रोटीन का अपघटन किसके माध्यम से होता है, तो पेप्सिन के माध्यम से प्रोटीन का अपघटन होता है। अपघटन की प्रक्रिया में जो पेप्सिन होता है वह प्रोटीन को प्रोटियोज और पेप्टास में बदल देता है। इसे हमें याद रखना है कि प्रोटीन के अपघटन के पश्चात वह प्रोटियोज और पेप्टोस में बदल जाता है और यह प्रक्रिया पेप्सिन नामक हार्मोन्स के माध्यम से होती है। जठर ग्रंथि के द्वारा लाइपेज हार्मोन स्रावित होता है। इसे हमें याद रखना है कि किस ग्रंथि के द्वारा कौन से हार्मोन स्रावित होते हैं। लार के माध्यम से लार एमाइलेज जिसे टाइलिन भी कहा जाता है और लाइसोजाइम स्रावित होता है। इसके पश्चात जो अमाशय होता है वहाँ पर पेप्सिन नामक हार्मोन स्रावित होता है। जठर ग्रंथि से लाइपेज नामक हार्मोन स्रावित होता है, इसे हमें याद रखना है। पेप्सिन के माध्यम से प्रोटीन का अपघटन होता है। प्रोटीन के अपघटन के पश्चात वह प्रोटियोज और पेप्टोस में बदल जाता है। कार्बोहाइड्रेट के निर्माण की जो प्रक्रिया होती है वह स्टार्च से ग्लूकोज तक के परिवर्तन विभिन्न चरणों में होती है। तो जो पॉलीसेक्राइड होता है स्टार्च का ही एक रूप होता है, उसे डाइसेक्राइड में परिवर्तित किया जाता है। हम जो भोजन ग्रहण करते हैं उसमें वसा उपस्थित होता है, तो उसमें जो लाइपेज के माध्यम से उसे डाइग्लिसराइड में परिवर्तित किया जाता है। जो हम भोजन ग्रहण करते हैं कार्बोहाइड्रेट हो या वसा हो या प्रोटीन, वह सीधे ही प्रोटीन जो है अमीनो अम्ल में डायरेक्ट परिवर्तित नहीं होता, जबकि कार्बोहाइड्रेट जो है सीधा ग्लूकोज में परिवर्तित नहीं होता। तो यह विभिन्न चरणों में अलग-अलग रूपों में परिवर्तित होता है। तो जिसे हम देख रहे हैं कि जो कार्बोहाइड्रेट होता है वह पॉलीसेक्राइड से डाइसेक्राइड में परिवर्तित होता है, वैसे ही वसा जो है लाइपेज के द्वारा डाइग्लिसराइड में परिवर्तित होता है।
अग्नाशयी रस से न्यूक्लिक अम्ल स्रावित होता है, न्यूक्लियोटाइड के रूप में पाचित होता है। इसे हमें याद रखना है। अग्नाशयी रस में न्यूक्लिक अम्ल होते हैं जो कि न्यूक्लियोटाइड में परिवर्तित होता है। यह जो है न्यूक्लियस के माध्यम से होता है। अब हम परिवर्तन का अंतिम चरण देख लेते हैं। कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में अंतिम चरण में कैसे परिवर्तित होता है, वैसे ही जो प्रोटीन होता है वह अमीनो एसिड और वसा जो है फैटी एसिड में कैसे परिवर्तित होता है। तो जो प्रोटीन होता है वह डाइपेप्टाइड में परिवर्तित होता है, उसके पश्चात वह अंतिम चरण में अमीनो अम्ल में परिवर्तित होता है। यही अमीनो अम्ल कोशिका में पहुंचते हैं। कि जो कार्बोहाइड्रेट होता है वह माल्टोज में पहले परिवर्तित होता है और वह माल्टेस के माध्यम से दो ग्लूकोज के अणुओं में टूट जाता है। और जो लैक्टोस होता है वह लैक्टेस के द्वारा ग्लूकोज और गैलेक्टोस में परिवर्तित होता है। यह परीक्षा में पूछा जाता है कि जो लैक्टोस होता है वह किन दो अणुओं में अपघटित होता है, तो वह ग्लूकोज और गैलेक्टोस में टूट जाता है। उसके पश्चात होता है सुक्रोज, जो कि सुक्रेस के माध्यम से ग्लूकोज और फ्रक्टोज में टूट जाता है। इन सभी को हमें याद रखना है कि अंतिम चरण की प्रक्रिया में कौन सा तत्व किसमें विघटित होता है। हमारे शरीर में जो आमाशय होता है वहाँ पर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उपस्थित होते हैं और यही हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हमारे भोजन को अम्लीय रूप में परिवर्तित कर देते हैं। और यही अम्लीय रूप जो पेप्सिन होता है, पेप्सिन नामक एंजाइम उसकी क्रिया में सहायता करता है। हमारा जो आमाशय होता है उसके जो आंतरिक दीवार होती है वहाँ पर श्लेष्मा होता है और यह जो है अम्ल से उसकी रक्षा करता है। आमाशय और छोटी आंत के मध्य में अवरोधिनी होती है जिसके माध्यम से भोजन का नियंत्रण किया जाता है। भोजन जो है आमाशय में उपस्थित होता है और वह छोटी आंत में पहुंचने से पहले अवरोधिनी के माध्यम से नियंत्रित होता है और जब प्रक्रिया पूर्ण हो जाती है तो वह छोटी आंत में पहुंच जाता है। अब हम अंतःकोशिकीय और बाह्य कोशिकीय के बारे में पढ़ते हैं। अंतःकोशिकीय ऐसे जीवों को कहा जाता है जिनमें जो पाचन की प्रक्रिया होती है वह कोशिका के अंदर होती है, जबकि बाह्य कोशिकीय ऐसे जीवों को कहा जाता है जिसमें पाचन की प्रक्रिया कोशिका के बाहर होती है। तो अंतःकोशिकीय के अंतर्गत आते हैं अमीबा और पैरामीशियम। इसमें एक कोशिका पाई जाती है, तो एक कोशिका पाए जाने के कारण इसमें जो पाचन की प्रक्रिया होती है वह एक कोशिका के माध्यम से होती है। और टिड्डा और मनुष्य जो है बहुकोशिकीय जीव होते हैं, इसमें पाचन की प्रक्रिया कोशिका के बाहर होती है। शाकाहारी जीवों में सीकम होता है जिसके माध्यम से सेलुलोज का पाचन किया जाता है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण है कि शाकाहारी जंतुओं में सीकम होता है जिसके माध्यम से सेलुलोज का पाचन किया जाता है। एंजाइम या विकर एक प्रकार का जैव उत्प्रेरक होता है। अभी हम वन लाइनर देख रहे हैं कि जो कि विगत वर्षों के परीक्षा में पूछे जा चुके हैं कि एंजाइम या विकर क्या होता है। तो एंजाइम और विकर एक प्रकार का जैव उत्प्रेरक होता है। उपवास के समय ग्लाइकोजन जो होता है उसमें ऊर्जा के रूप में संचित होती है और उसी ऊर्जा का उपयोग किया जाता है। आमाशय में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो आमाशय में पेप्सिन और रेनिन नामक एंजाइम स्रावित होता है। ईस्ट और मशरूम होते हैं, उसमें जो भोजन का विघटन होता है वह शरीर से बाहर होता है और विघटन के पश्चात उसे ईस्ट और मशरूम के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है।
हमने भी पढ़ा कि शाकाहारी जंतुओं में सेलुलोज का पाचन सीकम के माध्यम से होता है। शाकाहारी जंतुओं की जो छोटी आंत होती है वह लंबी होती है, जबकि मांसाहारी जीवों की छोटी आंत जो है छोटी होती है। जीवधारियों की जैव प्रक्रिया होती है, उसके अध्ययन को कहा जाता है शरीर क्रिया विज्ञान। मानव शरीर की सबसे बड़ी पाचक ग्रंथि कौन सी होती है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी पाचक ग्रंथि यकृत होती है। जीभ में क्या पाया जाता है जिसके कारण हमें स्वाद का अनुभव होता है? तो जीभ में जो है स्वादांकुर पाया जाता है, जिसके कारण हमें स्वाद का अनुभव होता है। सूक्ष्मांकुर के माध्यम से हमारे भोजन का अवशोषण होता है। सूक्ष्मांकुर जो है पचित भोजन का अवशोषण करता है। छोटी आंत में सूक्ष्मांकुर पाया जाता है, जहाँ पर जो भोजन होता है उसका अवशोषण होता है। मनुष्य के पाचन तंत्र में पाए जाने वाला अवशोषी अंग कौन सा होता है? तो मनुष्य के पाचन तंत्र में पाए जाने वाला अवशोषी अंग होता है वर्मी फार्म अपेंडिक्स। इसे हमें याद रखना है कि मनुष्य के पाचन तंत्र में पाए जाने वाला अवशोषी अंग कौन सा होता है, तो उसका सही आंसर होगा वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स। यह बिंदु हमें याद रखना है कि पित्तरस जो होता है पीले रंग का तरल द्रव, उसका जो स्त्रवण होता है उसका निर्माण जो होता है यकृत में होता है, परंतु यकृत में निर्माण होने के पश्चात वह पित्तरस में जाकर एकत्रित होता है। जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं वह परिवर्तन के पश्चात फ्रक्टोज बनाते हैं, तो यह जो फ्रक्टोज का परिवहन होता है वह सोडियम आयन के द्वारा होता है और इस परिवहन की प्रक्रिया को कहा जाता है सुसाध्य परिवहन। इसे हमें याद रखना है। कार्बोहाइड्रेट के ग्लूकोज निर्माण प्रक्रिया के बीच में जो है फ्रक्टोज का निर्माण होता है और इन फ्रक्टोसों का परिवहन जो है सोडियम आयन के द्वारा होता है और इस प्रक्रिया को कहा जाता है सुसाध्य परिवहन। हमारा जो शरीर होता है उसमें सबसे अधिक अवशोषण छोटी आंत में होता है। इसे हमें याद रखना है कि हमारे संपूर्ण पाचन तंत्र में सबसे अधिक अवशोषण जो है वह छोटी आंत में होता है। तो आज के इस वीडियो में हमने बहुकोशिकीय जीव और मानव पाचन तंत्र की संरचना और उसकी क्रियाविधि के बारे में पढ़ा। अगले वीडियो में हम प्रकाश संश्लेषण के बारे में पढ़ेंगे। तो अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी और आगे भी ऐसे ही और वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल का नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा डाली गई सारी वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। धन्यवाद।